नमस्कार दोस्तों, tricky gruamitgupta के YouTube चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं यूपी पुलिस परीक्षा को ध्यान में रखते हुए Top 10 reasoning के ऐसे प्रश्न जिन्हें हम हल करेंगे बिल्कुल ट्रिकी अप्रोच के साथ, ताकि ऐसे प्रश्न आने पर आपको परीक्षा में कोई भी हड़बड़ी और गड़बड़ी होने से आपको बचाया जा सके और ऐसे प्रश्नों को कैसे कम से कम समय में जल्दी से जल्दी आसानी के साथ बिना घबराए सॉल्व किया जा सके। तो यूपी पुलिस के ये कुछ स्तर के कुछ प्रश्नों को हम लोग सॉल्व करके देखेंगे। सबसे पहले जो ही वीडियो के में आपके सामने प्रश्न दिखाई दे, वीडियो को रोक दिया करिए, रफ और पेन लेकर बैठिए और खुद से इन प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास करिए। उसके बाद वीडियो को आगे बढ़ाइए, क्योंकि मैं वीडियो को रोकूंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो देखिए यहां पर श्रृंखला परीक्षण का प्रश्न है ये, और इसमें पूछ रहा है कि यही श्रृंखला आगे बढ़ती रहे तो आगे यहां पर कौन सा अक्षर, कौन सा अंक यहां पर आएगा। तो श्रृंखला परीक्षण के प्रश्नों को आपने काफी हद तक कई बार हल किया होगा। ज्यादातर आप देखते होंगे इसमें प्लस, माइनस, गुणा, भाग, वर्ग, घन की क्रियाएं होती हैं और साथ-साथ दो-दो क्रियाएं एक साथ भी होती हैं। तो अगर हम लोग इसको ध्यान से देखें तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है। यहां पर 45 लिखा है, यहां पर 100 लिखा है, फिर 65 लिखा है, 40 लिखा है। इससे यह पता चलता है श्रृंखला जो है वो घटते क्रम में है, माइनस में जा रही है। श्रृंखला तेजी से बढ़े तो गुणा हो सकता है, वर्ग हो सकता है, घन हो सकता है। श्रृंखला तेजी से घटे तो माइनस, तो ज्यादा संभावना है कि भागे की भाग की क्रिया हो। श्रृंखला धीरे धीरे बढ़े तो प्लस की क्रिया, धीरे धीरे घटे तो माइनस की क्रिया होती है। श्रृंखला उबड़ खाबड़ यानी जिग जैक यानी घटे बढ़े तो इसमें दो प्रकार की श्रृंखलाएं होती हैं। तो 145 में से आप हमेशा बड़ी संख्या से छोटी संख्या निकाल के यहां पर लिख दीजिए इन दोनों के बीच स्थान पर, फिर बड़ी संख्या से छोटी संख्या निकाल कर इन दोनों के बीच स्थान पर, फिर बीच स्थान पर ऐसे लिखेंगे तो नौ समझ में आने वाला प्रश्न भी आपको समझ में आने लगेगा। तो 145 में 100 निकालेंगे तो यहां हो जाएगा 45 और ये घट रहा है इसलिए माइनस। फिर 100 में से 65 निकालेंगे तो यहां हो जाएगा 35, फिर 65 में से 40 निकालेंगे तो यहां पर हो जाएगा 25। तो इससे आपको क्या पता चला, यानी 45 घटा घटाया गया, फिर 35 घटाया गया, फिर 25 घटाया गया, तो अब नंबर है कितना घटाने का, 15 घटाने का, यानी कि 40 में से 15 घटा देंगे तो आपका आंसर जो है वो 25 आपके सामने दिखाई देगा, जो कि विकल्प डी में है और हमारा आंसर हो जाता है विकल्प डी। अगला प्रश्न देखिए, वीडियो को रोक दीजिए और खुद से उत्तर देने का प्रयास करिए। ऐसा प्रश्न कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये जो हैश लिखा हुआ है उस हैश के जगह पर क्रमशः यह चिन्ह लिख दीजिए और उसके बाद देखिए कि किस विकल्प को भरने से यह आंसर सही साबित हो जाता है। इसमें बस समय लग सकता है और इसमें कोई भी दम नहीं है। तो आपको एक ही काम कर सकते हैं, क्रमशः सभी विकल्पों को रख के आपको चेक करना होता है। बस ये टाइम टेकिंग प्रश्न है। तो आप अगर रफ पे, क्योंकि अगर ऑनलाइन परीक्षा है, वैसे यूपी पुलिस की परीक्षा ऑफलाइन होगी तो ऑफलाइन होगी तो आप रफ पे ही, उसी पेपर पे ही, या मान लेते हैं ऐसे आप लिख लीजिए, समझने के लिए मैं बता रहा हूँ, अठहत्तर है, थोड़ी दूर पे तीन लिख दीजिए, थोड़ी दूर पे चार लिख दीजिए, थोड़ी दूर पे छत्तीस लिख दीजिए, थोड़ी दूर पर एक सौ चालीस लिख दीजिए। अब चिन्ह अगर हम लोग पहला एक मान के चले तो पहला है स्थान पे भागे, दूसरे स्थान पर है गुणे, तीसरे स्थान पे है प्लस, फिर उसके बाद है बराबर। यानी कि अगर इन सबको कैलकुलेट करने के बाद 140 आ जाता है तो ये आंसर सही है, नहीं तो हम फिर बी फिर सी चेक करें, कम से कम तीन विकल्प चेक करेंगे। अगर तीनों में से आंसर नहीं है तो डी को बिना हम लोग चेक किए भी सही टिक कर सकते हैं, क्योंकि चौथा टिक करने की टिक कर देंगे बिना चेक किए, क्योंकि अगर आपने इन तीनों को सही से चेक किया है और इसमें आंसर नहीं मिला है तो चौथा ही आंसर होता है। तो खैर हम लोग पहला चेक करते हैं, तो तीन दूना के छह और ये तीन छक अट्ठारह, तीन दूना के छह और तीन छक अट्ठारह, यानी ये कट गया छब्बीस हो गया। अब छब्बीस में चार का गुणा कर देते, चार छके चौबीस के चार, चार दूना के आठ और नौ दस, एक सौ चार हो गया, ये भी खत्म हो गया। अब एक सौ चार में तीन जोड़ देते हैं तो एक सौ हो जाएगा छत्तीस है, तीन नहीं है, छत्तीस जोड़ देते हैं तो छह चार दस का जीरो, तीन और एक चार और एक, तो ये हो जाएगा एक सौ चालीस। यानी कि यही वाला जो विकल्प है पहला वाला ही भर देने से हमें आंसर मिल गया, इसलिए आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। भाग आपका अच्छा रहेगा तो पहला दूसरा में ही आंसर मिल जाएगा, नहीं तो अधिक से अधिक आपको तीन ही विकल्प तो चेक करना होता है। आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, पांच बंदरों वाला ये प्रश्न है, तो इसमें मैंने ट्रिक भी थोड़ा सा लिख दिया है कि जब ऐसा रैंकिंग वाला प्रश्न हो, सिटिंग अरेंजमेंट का प्रश्न हो, तो ऐसे लाइन को सबसे पहले आप बनाइए जो एकदम स्पष्ट हो, जिसमें कोई कंफ्यूजन ना हो। जैसे कि यहां पर लिखा है ए बी सी डी ई, पेड़ की एक शाखा शाखा है जिसमें पांच बंदर बैठे हैं, सी डी के बगल में बैठा है, ठीक है। ऐसे हम लोग बना देते हैं और सबका चेहरा उत्तर की तरफ मानते हैं ताकि आपका दायां इनके दाएं के समान, इनका बायां आपके बाएं के समान हो, बैठाने में आपको कोई दिक्कत नहीं हो। तो पहली लाइन में कह रहा है कि सी डी के बगल में है, तो सी डी के बगल में ऐसे भी हो सकता है और सी डी के बगल में ऐसे भी हो सकता है। तो इसको हम लोग स्पष्ट लाइन नहीं बोलेंगे क्योंकि सी डी भी लिख सकते हैं, डी सी भी लिख सकते हैं, आप समझ रहे होंगे। तो इस लाइन को हम लोग पेंडिंग में रखते हैं। फिर लिखा है, इस लाइन को हम लोग पेंडिंग में रखते हैं। फिर डी ई के साथ नहीं बैठा है, तो डी ई के साथ यहां भी बहुत कुछ बन सकता है, तो इसको भी हम लोग पेंडिंग में रखते हैं। ये भी लाइन स्पष्ट नहीं कहा जाएगी क्योंकि मैंने ट्रिक लिखा स्पष्ट लाइन प्रथमतः, यानी स्पष्ट जो क्लियर लाइन है पहले उसको लिख लीजिए, फिर उसके बाद अस्पष्ट लाइन खुद ब खुद आपकी सेट होती चली जाती है। पहले ही अस्पष्ट लाइन ले लेंगे तो उसी में उलझ के रह जाते हैं हम लोग। फिर लिखा है ई शाखा के बाएं छोर पर बैठा, देखिए एकदम स्पष्ट लाइन है, कोई कंफ्यूजन नहीं है। ऐसे ही लाइन को सबसे पहले लीजिए, सबसे पहले आसान काम लीजिए, सबसे पहले आसान प्रश्नों को हल करिए, परीक्षा में कठिन प्रश्नों को लास्ट में लेना चाहिए ताकि आपका अमूल्य समय नुकसान न हो। इस शाखा के एकदम बाएं छोर तो हम लोग ऐसे बैठे मान के चले हैं, इसलिए बाएं छोर यानी कि सबसे बाएं हम लोग आराम से इसे बैठा लेते हैं और गोले में घेर लेते हैं ताकि अब इसके इधर किसी को नहीं बैठाना है, ये हमें याद रह जाए। सी दाएं से दूसरे स्थान पर है, यह भी एकदम स्पष्ट लाइन है। सी दाएं से, दायां हाथ इधर है तो दाएं से दूसरे स्थान पर, यानी कि यहां पर एक व्यक्ति बैठा है, बैठेगा और यहां पर कौन बैठेगा, सी दाएं से दूसरे स्थान पर यह हो गया। अब ए बी के तुरंत दाईं ओर है, ए जो है बी, अब देखिए अब ए बी के तुरंत दाईं ओर तो यहां तो बैठ नहीं सकता क्योंकि यहां पर ये पहला, ये अंतिम व्यक्ति है, याद रखिए इसको गोले में घेर सकते हैं, जो भी व्यक्ति होगा यहां पर वो अंतिम व्यक्ति बैठेगा। अब कह रहा है कि ए बी बी के तुरंत दाईं ओर है, तो अगर यहां ए बैठाएंगे तो फिर बी, बी बैठाने की जरूरत नहीं, बी बैठाएंगे तो ए बैठाने की जरूरत नहीं है। अब इन्हीं दोनों के बीच ही में हमें बैठाना होगा, तो यहीं पे हमें बैठाएंगे। ए जो है बी के तुरंत दाएं है, देखिए ए जो है बी के तुरंत दाएं बैठा है, तो हमने इसे आराम से बैठा दिया। अब ये दो लोग हैं इसलिए यहाँ पे एक ही सीट खाली, इसलिए यहाँ पे नहीं बैठा सकते थे, इसके बीच में नहीं बैठा सकते। अगर बैठा देंगे तो सी तीसरा हो जाएगा, जबकि यहाँ पे कहा गया है कि सी दाएं से दूसरे स्थान पे है, यहां से ये कहा गया था सी दाएं से दूसरे स्थान पे, ये वाला सिस्टम गड़बड़ हो जाएगा बी ए को यहाँ पे लिखने से, इसलिए हमने इसको यहाँ नहीं बैठाया। और कह रहा है बी ई के दाईं ओर है, बी ई के दाईं ओर, तो स्पष्ट रूप से दाईं ओर है, कोई दिक्कत नहीं, बी के दाईं ओर ही है, बताने की जरूरत नहीं है। और ए सी के, ए और सी साथ में बैठे, ए और सी साथ में बैठे हैं तो ठीक है, ए और सी साथ में, यानी कि इसके बीच में अब कोई आने वाला नहीं है, ए सी साथ ही में बैठेंगे, ठीक है। तो अब क्या कर रहा है, ऊपर क्या बोला था, सी डी के बगल में बैठा है, तो सी डी के बगल में तो एक ही अक्षर वैसे बचा है, तो एक भर ही देते हैं। कितने लोग थे, पांच, तो एक दो तीन चार पांच, अपने आप ही डी यहाँ पे बैठा ही है क्योंकि एक ही जगह खाली है। डी ई के साथ नहीं बैठा तो डी ई बहुत दूर है, तो कुछ लाइनें स्वतः ही बन गई। तो क्या पूछा है कुल मिला के केंद्र में कौन बैठा है, यानी कि बीच में, तो दो लोग जो हैं, दो लोग इधर हैं और दो लोग इधर हैं, बीच में कौन बैठा है, तो ए महोदय बैठे हैं, हमारा आंसर हो जाता है विकल्प ए। तो यहां आपने क्या सीखा, तो यहां सिर्फ आपने इतना ही सीखा कि जो स्पष्ट लाइन होती है उसे ही सबसे पहले लेना होता है, ताकि हम अपने काम को आसान बना सके, सिस्टमेटिक बना सके, ताकि आंसर तक आसानी से बिना घबराए पहुंच सके। अगला प्रश्न, वीडियो रोक के रफ और पेन लेके दिमाग चलाना शुरू करिए, उसके बाद वीडियो आगे बढ़ाइएगा। तो देखिए यहाँ पे असंगत छाटना है, कौन सा जोड़ा जो है वो अलग है, अलग जोड़ा कौन सा है। तो ये है 24, तो कई तरीके से होता है। ये भी हो सकता है कि इसका ये विभाज्यता के आधार पर, गुणनफल के आधार पर, योगफल के आधार पर, भाग के आधार पर, अंतर के आधार पर कई आधार होते हैं। अब कैसे पता चलेगा कौन सा आधार है? तो ऐसे पता चलेगा कि कौन सा आधार है कि आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करिए। जब ज्यादा से ज्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तो अपने आप ही प्रश्न देखने से एक अंदाजा लग सकता है कि अरे ये 24 से तो 122 कटेगा नहीं, भाग जा नहीं पाएगा, और 24 में 24 गुणनफल होगा नहीं और भाग जा नहीं पाएगा। 24 में से 122 घटा के देख लीजिए किस तरीके से देखिए, जल्दी जल्दी जितना प्रैक्टिस किए रहेंगे उतना ही जल्दी जल्दी आप दिमाग ले जा पाएंगे सही आंसर तक। तो आजकल देखने में आ रहा है कि आपस में भी जोड़ दिया जा रहा है, तो चार तो ये क्या हो जा रहा है छह, और ये दो दो चार एक पांच, यानी इधर छह इधर पांच, सात दो ये हो गया आपस में जोड़ने पर नौ, और ये सात और एक आठ, ये छह तीन हो जा रहा है नौ, और ये आठ दो दस एक ग्यारह, ये आठ आठ हो जा रहा है सोलह, और ये आठ पंद्रह, तो ये पंद्रह है और इससे एक ज्यादा इधर सोलह है, ये आठ है इससे एक ज्यादा इधर नौ है, इधर पांच है इससे एक ज्यादा छह है, लेकिन यहां पर पंद्रह है और यहां पे सोलह, लेकिन यहां पर ये उल्टा हो गया, नौ से इधर दाएं साइड में ज्यादा है वो भी दो ज्यादा है। या अंतर के आधार पर भी देखें तो दोनों में सिर्फ एक एक का अंतर है बाकी सब में, और इसमें दो का अंतर है वो भी दाएं साइड में, दाएं और बाएं का यहां पर गड़बड़ी है, यानी यहां पर हमेशा बाएं साइड वाला एक ज्यादा है लेकिन यहां पर दाएं साइड वाला ज्यादा है वो भी दो, यानी कई तरीके से गड़बड़ है, यानी सी ही जो है वो किसी न किसी तरीके से अलग है। अब इस प्रश्न को देखिए, उत्तर लाने का प्रयास करिए रफ पे, थोड़ा सा इसमें रफ का प्रयोग तो करना ही पड़ेगा आंसर लाने के लिए। देखिए इसमें क्या लिखा है, आपको जो का मतलब पता होना चाहिए, और किंतु परंतु तथा लेकिन लिखा रहे तो पहले वाले नाम के लिए, लेकिन जो लिखा रहे तो दूसरे वाले नाम के लिए कहा जा रहा है। या इस तरीके से समझिए, जो जहां पर लिखा है उसे ठीक पहले जाइए और जो नाम लिखा है समझ लीजिए कि उसी के लिए वो जो शब्द इस्तेमाल किया गया है। जो का मतलब नहीं समझेंगे तो प्रश्न गलत हो जाएगा। इतने ये लोग हैं और केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, यानी कि वृत्त में होंगे। तो वृत्त बनाइए, कितने लोग हैं गिन लीजिए, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ लोग हैं। तो आठ लोग जब भी रहे तो आप ऐसे प्लस बना लिया करिए और फिर ऐसे गुणे बना लिया करिए। अब वृत्त बनाने की कोई अब खास जरूरत नहीं है। अब कह रहा है कि आर ए के दाएं चौथे स्थान पर है, आर जो है ए के दाएं, तो हमेशा ये पहला नाम है, ये दूसरा वाला नाम पहले बना लिया करिए। जैसे हम यहां बना लीजिए ए, अब आप क्यों बना रहे हैं? क्योंकि आर को कहां बैठना है? दाएं बैठना है। किसके दाएं बैठना है? तो ए के दाएं बैठना है। तो आर को ए के दाएं बैठना है तो सबसे पहले तो आर जाएगा और ए को ढूंढेगा कि कहां है, जहां भी है वो उसके दाएं जाके बैठ जाएगा। आर किसी के भी तो दाएं बैठ नहीं सकता है। आर को किसके दाएं बैठना है? ए के दाएं बैठना है। तो सबसे पहले वो ए को ढूंढेगा कि ए कहां है, जहां भी होगा उसके दाएं जाके बैठ जाएगा। तो इसीलिए सबसे पहले आपको दूसरे नाम को बनाना चाहिए, क्योंकि ए हमने बना दिया ताकि आर जब ढूंढता हुआ आए तो इसके आराम से दाएं साइड में वो बैठ जाए। तो आर ए के दाएं से चौथे, ए के दाएं से चौथे, यानी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे स्थान पे कौन बैठा है? आर बैठा है। इसको ये बनाने की जरूरत नहीं है, समझाने के लिए मैंने बनाया। ये चौथे स्थान पे आर हो गया, ए के दाएं ये चौथे स्थान पर, चाहे तो एक लाइन बना दीजिए समझने के लिए, चौथे स्थान पे आर ए के दाएं हो गया। अब कह रहा है कि जो, अब यहां पे से समझने की जरूरत है, ये लाइन तो आसान थी। अब कह रहा है कि जो, तो जो का मतलब होता है, जो का मतलब होता है दूसरा नाम। तो ये पहला नाम है, ये दूसरा नाम है, यानी कि जो शब्द किसके लिए कहा जा रहा है? ए के लिए। तो जो जहां लिखा, अगर आपको समझने में दिक्कत है तो जहां पे जो लिखा है उसे काट कर वहां पर ए लिख दीजिए। वैसे परीक्षा में आप लिखेंगे क्या, जहां पे जो लिखा है वहीं पे इस दूसरे नाम को पढ़ लीजिए। या इसी को यह भी कह सकते हैं कि जो का मतलब क्या, या तो ये कहिए कि दूसरा नाम होता है, या ये कहिए कि जो का मतलब वो होता है जो जो से ठीक पहले जाने पर जो नाम मिले। तो जो से ठीक पहले जाइए, जो से जो से जो से सबसे पहले क्या मिला? ए मिला। यानी कि जो शब्द किसके लिए कहा गया? ए के लिए। यानी कि जो के जवाब पर काट कर आप ए लिख दीजिए और कामा कर दीजिए अच्छा लगने के लिए। अब इसको पढ़ दीजिए बस। ए पी के दाएं से तीसरे स्थान पर है, यानी ए क्या है, कहां है? तो पी के दाएं, यानी कि पी को ढूंढेगा, पी जहां होगा उसके दाएं कौन बैठ जाएगा? ए। ए जो है पी के दाएं, ए जो है किधर है? पी के दाएं तीसरे स्थान पर। तो पी को बनाना पड़ेगा पहले, पी के दाएं, तो ऐसे बैठेगा पी, देखिए ऐसे, तो इसका दायां ऐसे रहेगा, एक एक दो, और ये तीसरे नंबर पर कौन है? ए है। यही कहा गया है। देखिए ए पी के दाएं, दाएं का मतलब दाएं हाथ की तरफ, ए जो है पी के दाएं हाथ की तरफ तीसरे स्थान पर है। तो दो कंडीशन बन गए अब यहां पे स्थान पर। अब यहां से हम लोग आगे बढ़ते, एम एच के बाएं से दूसरे स्थान पर है। तो एम देखिए दो लोगों की, अब यहां पे एक बात और सीखिए, कह रहा है कि एम एच के बाएं दूसरे स्थान पर है, तो एम कहां बैठेगा? तो पहले वो एच को ढूंढेगा, एम को बैठना है किधर? बाएं। एम को किधर बैठना है? देखिए एम को बैठना है बाएं, लेकिन किसके बाएं? एच के बाएं। तो सबसे पहले तो वो जाएगा और एच को ढूंढेगा कि एच कहां है, जहां पर एच होगा वो उसके बाएं बैठ जाएगा। लेकिन इसमें एच दिखाई दे रहा है कहीं? नहीं दिखाई दे रहा है। एम दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा है। जिन दो लोगों की बात करें वो पहले से ही अगर मौजूद नहीं है तो इसका मतलब उसे बैठाने में आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, आप उसे गलत जगह पर बैठा सकते हैं। तो ऐसी लाइन को थोड़ा सा देर के लिए पेंडिंग में रख दीजिए, छोड़ दीजिए। ऐसी ही लाइन लीजिए जिसमें उन दो नामों में से एक नाम पहले से ही मौजूद रहे। तो एम एच में से कोई भी पहले इसमें मौजूद नहीं, इसलिए इसको दिक्कत हो सकती है, परेशानी के साथ बैठाया जा सकता है। तो क्या जरूरत है ऐसी पैसा परेशानी लेने का, हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। स्थान पर दूसरे स्थान पर है जो पी के बाएं से दूसरे, अब पी इसमें मौजूद है, अब इसमें पी की बात जो कर रहा है वो मौजूद है, यानी ये यहां से लाइन जो है वो जुड़ जाएगी। तो अब हम लोग जो का मतलब समझते हैं, तो जो का मतलब या तो दूसरा नाम या जो से ठीक पहले जाए। देखिए क्या दिख रहा है, जो से ठीक पहले जाने पर एच दिख रहा है, या ये भी समझिए जो का मतलब दूसरा नाम, तो ये पहला नाम ये दूसरा नाम, यानी कि जो की जगह पे क्या लिख देंगे, एच लिख देंगे। तो यहां पर आप एच लिखकर आप इसको पढ़ सकते हैं, एच लिख दीजिए और कामा कर दीजिए और पढ़ लीजिए। तो ये वाली लाइन तो हम लोग नहीं जोड़ पाए, लेकिन ये लाइन यहां से जुड़ जा रही। एच पी के बाएं से दूसरे स्थान पर है, यानी एच किसको ढूंढेगा, पी को ढूंढेगा, और जहां भी पी मिलेगा उसके बाएं दूसरे स्थान पर बैठ जाएगा। एच पी के बाएं, तो पी ऐसे बैठा है केंद्र की तरफ मुंह करके, तो पी के बाएं यानी इधर, इधर पी के बाएं यानी कि इधर कितना, एच किधर बैठेगा, पी के बाएं दूसरे स्थान पर। तो ये पहला स्थान और ये ऐसे पहला, और यहां पे दूसरा स्थान पे कौन बैठ जाएगा, एच। तो इसकी भी राम कहानी हो गई। पी जो है एच के बाएं दूसरे स्थान पे हो गया। अब पीछे वाली लाइन जुड़ जाएगी। क्यों जुड़ जाएगी? क्योंकि एम और एच में से अब एच यहां पे मौजूद है, दो लोगों का जिनका जिक्र हो रहा है उसमें से एच मौजूद है, इसलिए अब ये लाइन जुड़ जाएगी। देखिए वीडियो चाहे जितना लंबा हो जाए, समझाने की जो तरीका है वो उसमें बहुत तेजी लाने से बहुत विद्यार्थियों को समझ में नहीं आता, बहुत विद्यार्थी प्रश्न लगाने से पहले ही समझ जाते हैं, कई कैटेगरी के विद्यार्थी होते हैं। तो मैं वीडियो उनके लिए बना रहा हूं जो थोड़ा सा जिनको समझने में दिक्कत होती है, तो उन्हें थोड़ी सी दिक्कत कम हो जाए। तो देखिए अब एम एच में से एच मौजूद हो गया, यानी ये लाइन अब ले सकते हैं हम लोग। तो एम जो है किधर है, एम किसको ढूंढेगा, एच को ढूंढेगा। क्यों? क्योंकि एम को एच के बाएं बैठना है। एम जो है एच के बाएं, एच ऐसे बैठा होगा केंद्र की तरफ मुंह करके, तो एच का बाएं यानी कि इधर होगा। एम जो है एच के बाएं से दूसरा है, एच के बाएं पहला, बाएं हाथ इधर होगा पहला, और ये दूसरा कौन है, तो एम, एम यहां पर बैठ गया।
एम जो है एच के बाएं पहला और ये दूसरा बैठ गया, लिखने की जरूरत नहीं है। अब देखिए दो जगह खाली बचा है, एक ये और एक ये और एक ये, तीन जगह खाली बचा है। अब लिख रहा है डी बी के दाएं से तीसरे स्थान पर है। डी किधर है? डी किसको ढूंढेगा? बी को ढूंढेगा। क्यों ढूंढेगा? क्योंकि डी को किधर बैठना है? देखिए डी को किधर बैठना है? दाएं जाना है। किसके? बी के। तो बी को ढूंढेगा, जहां बी दिखेगा उसी के वो बाएं दाएं बैठ जाएगा। तो डी और बी में से कोई मौजूद है? नहीं मौजूद है, लेकिन ये अंत में बचा है, इसलिए मजबूरी में इसे हम लोगों को बनाना ही पड़ेगा। तो हम लोग हर जगह रख रख के जरा चेक कर लेते हैं, ये लाइनों का कोई मतलब नहीं है, इसको हटा देते हैं ताकि समझ में आए, ज्यादा चित्र बुझा बुझा सा ना लगे। हम्म, देखिए अब देखिए कह रहा डी जो है बी के बाएं, तो हमेशा मैं यही बता रहा हूं कि जो पहला नाम रहा करे उसको मत बनाया करिए, सबसे पहले दूसरा वाला नाम बना लेंगे तो आपको आसानी हो, क्योंकि बी जब बन जाएगा तो डी इसके दाएं आराम से आके दूसरे स्थान पे या तीसरे स्थान पे कहा है तो तीसरे स्थान पे बैठ जाएगा। तो पहले तो बी को बैठाना जरूरी है, बी बैठ जाएगा तो डी उसके दाएं आके तीसरे स्थान पे बैठ जाएगा। तो हम लोग मान के चलते, मान के चलते अगर बी को हम लोग यहां बैठाएं तो इसके दाएं डी बैठ जाएगा, तीसरे स्थान पे एक दो तीन आराम से बैठ जाएगा। ठीक है, यहां पे बैठाने से बैठ जा रहा है, कहां पे डी? यहां पे। बाई चांस पहले हम लोग मानते हैं अगर बी को हम लोग यहां बैठाए होते तो क्या दिक्कत था, बी यहां बैठता तो डी बी के दाएं, बी के दाएं यानी इधर तीसरे स्थान पे, तो एक दो तीसरे स्थान पे नहीं बैठ पाता क्योंकि ये सीट पहले से बुक है, तो बी भी यहां नहीं बैठेगा क्योंकि बी जहां बैठेगा उसी के दाएं डी को तीसरे स्थान पे बैठाना ही बैठाना है। तो बी यहां बैठा तो एक दो तीन, यहां पे डी नहीं बैठ पाएगा, इसका जोड़ा नहीं बैठ पाएगा, तो बी भी यहां नहीं बैठ पाएगा क्योंकि डी को भी उसके दाएं तीसरे स्थान पर बैठाना है। तो यहां पर बी क्या हुआ, बैठने में दिक्कत हो गया, काट दिए। अब एक स्थान ये खाली, यहां पर लिख के जरा देखा जाए, क्या यह बी को यहां बैठाने पर डी इसके दाएं तीसरे स्थान पर बैठ पाएगा? देखिए बी ऐसे बैठा होगा तो इसके दाएं ऐसे होगा, तो एक दो तीसरा यहां पे आ रहा है, यह भी सीट फुल है, तो जब बी तो यहां बैठ जा रहा है, यहां भी बैठ जाएगा, लेकिन इसके दाएं साइड में तीसरे स्थान पर डी नहीं बैठ पा रहा, इसलिए मजबूरी है कि बी यहां भी नहीं बैठेगा। अब क्योंकि यहां पर अगर बी को बैठाया जाए तो इसके तीसरे स्थान पे एक दो तीन यहां पे डी आराम से बैठ जाएगा, तो यही वाला स्थान जो है एक बचा है जो डी और बी मिलके आराम से शेयर कर सकते हैं बिना किसी झंझट के, बिना किसी को परेशान किए। तो डी यहां बैठ गया और इसके बाएं दाएं हाथ पे ये तीसरे स्थान पे डी बैठ गया। अब एक ही जगह खाली है, नाम देख लीजिए कौन सा नहीं मौजूद है, पी एम डी एफ, तो एफ नहीं दिख रहा है, तो वो देख कर हम लोग आराम से बैठा देंगे। तो ये कहानी हमारी पूरी हो गई। समझाने के लिए इतना लंबा लगा, जब अपने के लिए आप अपने आप के लिए प्रश्न लगाएंगे तो आप जल्दी जल्दी लगाएंगे क्योंकि आपको किसी को समझाना नहीं होता है। निम्न में से कौन सा जोड़ा बी के निकटतम पड़ोसी, बी का निकटतम पड़ोसी यानी कि दाएं बाएं, तो बी का निकटतम पड़ोसी हम लोग कलर बदल के जरा देखेंगे, ये बी है तो बी के निकट में कौन है, एफ है, इधर बी के निकट में कौन है, ए है, यानी एफ ए। तो एफ ए कहिए चाहे ए एफ कहिए, यानी हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प ए। तो यहां पर हमने क्या सीखा, तो हमने यहां पर बस इतना ही इस प्रश्न में सीखा कि जो का मतलब क्या होता है, और दूसरा चीज ये सीखा कि जो लाइन में दो अक्षर या दो नाम या दो अक्षर कहिए या दो नाम होते हैं, उन दो नामों में से कोई पहले से मौजूद नहीं है तो उस लाइन को अभी नहीं लेना चाहिए, उसी नाम को लेना चाहिए सबसे पहले जो दो नामों में से पहले से एक नाम बनाने वाले चित्र में मौजूद हो जाए। अब देखिए Coding decoding का प्रश्न है, तो Coding decoding के प्रश्नों को लगाने में आपको महारत हासिल होता है, आप वीडियो को रोक के लगाने का प्रयास करिए। तो देखिए यहाँ पे मैं सोल्यूशन पे अब आगे बढ़ता हूं। तो एक सरसरी निगाह से देखा जाए तो सबको अक्षरों की संगत संख्या याद होती है। तो ये आर अठारह पे आता है तो शायद लग रहा है कि एक बढ़ा के उन्नीस लिख दिया है। तो उसी तरह से डब्ल्यू तेईस पे आता है तो एक बढ़ा के चौबीस लिख देगा, जो कि आंसर बी में है। तो ठीक है, आप परीक्षा में ऐसे भी कभी-कभी हम लोग प्रश्नों को थोड़ा सा देखकर भी हल करना पड़ता है, जब समय कम होता है, अभाव होता है या हमें समझ में नहीं आता है तो किसी न किसी आधार पर हम लोग टिक मार के आते हैं, और ये सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है कभी-कभी। क्यों गलत क्यों हो सकता है कि ईडी प्रश्न में क्यों दिया है और इसमें ईडी क्यों दिया है, इसका भी कुछ ना कुछ महत्व होगा तभी प्रश्न में शामिल किया गया। उसको भी बिना समझे अगर हल करेंगे तो कभी सही भी हो सकता है और कभी गलत भी आपका प्रश्न हो सकता है। तो वैसे तो आंसर सही है, चौबीस ही होगा, लेकिन पूरा तर्क क्या है इसका, क्योंकि तर्क नहीं समझेंगे तो कभी आंसर गलत भी हो सकता है। तो ये आर लिखते हैं हम लोग, आर ई डी, और इसके बराबर में लिखा है उन्नीस, और फिर लिखा है डब्ल्यू ई डी, इसके बराबर में चौबीस आया, खैर ठीक है। तो देखिए आर का मतलब हो गया यहाँ पे, आर का मतलब अठारह तो जानते ही हैं। अब ये जो ई और डी मतलब है, इसका क्या मतलब, ई आता है पांच पे और डी आता है चार पे, तो ये क्या किया है, पांच में से चार घटा दिया है, पांच में से चार घटाएगा तो कितना आएगा, एक। अब इसी अठारह और एक को जोड़ दिया इसने तो उन्नीस आ गया है। उसी तरह से डब्ल्यू आता है तेईस पे तो ठीक है, इसको सेपरेट करिए। अब ई आता है पांच पे और डी आता है चार पे, तो पांच में से चार घटा देंगे तो इसमें भी एक आ जाएगा, तो ये एक और प्लस तेईस जोड़ के चौबीस आया। तो आया इस तरह से है, आप चाहे इसे सोच कर लगाइए या बिना सोचे समझे लगाएंगे तो कभी खतरा भी कर सकता है। अब देखिए समरूपता का प्रश्न, एनालॉजी का प्रश्न। इसमें ज्यादातर प्रश्न जो होते हैं वो अंतर के आधार पे ही होते हैं, कभी विपरीत अक्षर के आधार पे, कभी बढ़ते क्रम, कभी घटते क्रम, कभी अक्षरों का स्थान अदल बदल स्थानांतरण करके, कभी अक्षर और अंक एक साथ भी आते हैं। तो ज्यादातर आप देखेंगे कि पहले से पहले अक्षर से पहले अक्षर का बस आप अंतर, दूसरे से दूसरे का अंतर, तीसरे से तीसरे का अंतर ढूंढ लेंगे तो आंसर सामान्यतः मिल जाता है। तो अगर आपको अक्षर की संगत संख्या याद है तो आप ये भी कर सकते हैं कि ई आता है पांच पे, ए आता है एक पे, तो पांच में से एक निकालेंगे तो आ जाएगा चार, और ए के बाद ई आता है यानी कि प्लस है। अब जे आता है दस पे और एफ आता है छह पे, तो दस में से छह निकाल देंगे तो फिर आ जाएगा चार ही। फिर उसी तरह से ओ आता है पंद्रह पे, के आता है ग्यारह पे, पंद्रह में से ग्यारह निकाल देंगे फिर आ जाएगा चार। और चूंकि ये बढ़ते क्रम में है, ए के बाद ही आता है, एफ के बाद ही जे आता है, के के बाद ही ओ आता है, इसलिए प्लस प्लस चार हम लोग ने लिख दिया, यानी कि प्लस चार से हमारा आंसर आराम से आ जाना चाहिए। तो पी है, पी आता है सोलह नंबर पे, सोलह में चार जोड़ देंगे सत्रह अठारह उन्नीस बीस, तो बीसवां अक्षर सबको पता है कि टी होता है, तो टी देखिए लिखिए, लेकिन तुरंत विकल्प में चेक करिए टी किसमें है, तो इसमें नहीं है, ये कट गया, इसमें नहीं है, कट गया, टी इसमें है, इसमें, तो इन्हीं दोनों में से कोई आंसर हो सकता है। अब यू आता है इक्कीस पे, इक्कीस में चार जोड़ देंगे तो हो जाएगा पच्चीस, तो इसमें तो एक्स लिखा है चौबीस ही है, इसमें पच्चीस लिखा है, तो बस आप आंसर को टिक कर दीजिए। अब जेड में भी चार जोड़ दे, वैसे तो आंसर आ गया, जेड में चार जोड़ देंगे तो डी आ जाएगा, आंसर हो गया विकल्प डी। देखिए लिखा है प्लस पांच, प्लस पांच वाली विधि भी देख लेते हैं हम लोग। कभी कभी जब कभी कभी जब पहले से पहला, दूसरे से दूसरा, तीसरे तीसरा, इस विधि से आंसर ना आए तब आपको क्या करना चाहिए, आपस में ही अंतर देखना चाहिए। आपस में देखेंगे तो ये है एफ छह नंबर पर, ए एक नंबर पे, तो छह में से एक निकालेंगे तो यानी कि प्लस पांच है, ग्यारह में से छह निकालेंगे तो प्लस पांच है, यानी कि पांच का अंतर। उसी तरह से उंगली पर भी जोड़ के देख सकते हैं, ई है एफ, जहां चलते हैं उसको छोड़ के जहां पहुंचते हैं उस अक्षर को लेके, तो ई को छोड़ दीजिए, F G H I J पांच का अंतर, जे के बाद के एल एम एन ओ पांच का अंतर, पी है तो Q R S T U पांच का अंतर, यू के बाद V W X Y Z पांच का अंतर। तो सब में पांच पांच का ही अंतर है, तो वही विकल्प सही होगा जिसमें पांच का अंतर आपस में होगा। तो एक तो तरीका ये है जो सबसे सर्वव्यापी है, इसी तरीके से 90% प्रश्नों का उत्तर आएगा। लेकिन जब इससे ना आए तो कभी-कभी जो अब आजमा रहे हैं हम लोग, इस विधि से भी आपस में अंतर वाले से भी लगाना चाहिए। जैसे यू है V W X Y Z, पांच का अंतर तो नहीं दिख रहा है, कट गया। टी है तो यू वी डब्ल्यू एक्स, चार ही का अंतर है, ये भी कट गया। यू है, ये तो माइनस में जा रहा है, भी नहीं होगा। टी है U V W X Y, पांच का अंतर। वाई के बाद Z A B C D, पांच का अंतर। तो यही पांच पांच का अंतर वाला है, तो इस विधि से भी आंसर डी हो जाता है। <coughs> अब इस प्रश्न को देखिए और उत्तर लाने का प्रयास करिए। रफ और पेन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, करिए। अब मैं ज्यादा देर नहीं रुकूंगा, वीडियो में वीडियो लंबा हो जाएगा, आप वीडियो को रोक दीजिए। देखिए कह रहा है कि केवल एक रनवे है जो बारी बारी सात यानी सात उड़ानों द्वारा उपयोग किया जाता है। तो हम लोग मान लेते हैं, कई तरीके से माना जा सकता है। इधर हम लोग लिखेंगे बाद वाले को और इधर लिखेंगे हम लोग जिसको हम लोग मानेंगे कि पहले है। कुछ लोग ऐसे मान सकते हैं ऊपर से नीचे की तरफ कि ये पहले है और ये बाद में है। अपने अपने लगाने का तरीका है, अपने अपने प्रश्न को हल करने का, उत्तर तक जल्दी पहुंचने का आसान से आसान तरीका जिस जैसे आपको समझ में आया वैसे आपको बना लेना चाहिए। तो हम इसको मान ले रहे इधर पहले वाले को लिखेंगे, इधर बाद वाले को लिखेंगे। तो अब कह रहा है कि P और Q रनवे का उपयोग न तो पहले करेंगे और न ही अंत में। तो ठीक है, यानी कि P न तो शुरू में हो सकता है, काट दे लिख के, और न तो P लास्ट में हो सकता है। Q न तो शुरू में हो सकता है, लिख के काट दे, न तो Q लास्ट में हो सकता है, लिख के काट दे। यानी कि शुरू और लास्ट में P और Q नहीं रहेंगे, लास्ट में P और Q के अलावा कोई भी अक्षर हो सकेगा। एस आर के बाद इसका दूसरा उपयोग करेगा। मैं आपसे बार बार बता रहा हूं, क्या, क्या हो गया, बता रहा हूं कि जो दूसरा वाला नाम रहा करे, जैसे एस पहला नाम है, आर दूसरा नाम है, दूसरा वाला नाम को पहले बैठाया करे समझने के लिए। तो हम लोग यहां पे आर अगर बैठा लें आर, तो एस क्या है, आर के बाद इसका दूसरा उपयोग करेगा। एस जो है आर के बाद दूसरा, यानी यहां पे कोई रहेगा और यहां पे यानी ये दूसरा उपयोग। दूसरा उपयोग का मतलब ये नहीं करा कि एस आर के बाद उपयोग करेगा, बल्कि ये करा आर एस आर के बाद इसका दूसरा उपयोग करेगा, यानी इनके बीच में भी कोई एक व्यक्ति है जो बैठेगा, यानी बैठेगा का मतलब इस रनवे का प्रयोग करेगा। हम लोग इसको सिटिंग अरेंजमेंट की तरह हल कर रहे हैं, इसलिए बैठेगा शब्द आ रहा है। एम ओ के पहले इसका उपयोग, दूसरा उपयोग करेगा। इसको अलग से देखिए, अब एम ओ के पहले यहां भी बना सकते हैं, यहां भी बना सकते हैं, इसलिए इसको पेंडिंग में रखते हैं। खैर अलग अगर बनाया जाए, अब दूसरा नाम फिर से हम लोग पहले बनाते हैं, इसको पहले बनाते हैं ओ। देखिए ओ, एम ओ के पहले, एम जो है ओ के पहले, यहां पे भी खाली स्थान होगा क्योंकि कह रहा है दूसरा, ये नहीं कह रहा एम ओ के पहले इसका उपयोग करेगा, बल्कि ये कह रहा है एम जो है ओ के पहले इसका दूसरा उपयोग करेगा, एम ओ के पहले इसका दूसरा, यानी यहां पर भी बीच में कोई रहेगा। तो यही चीज जो है अब यहां हम लोग बनाए इस लाइन पे कि यहां बनाए, ये क्लियर नहीं, इसीलिए इसको थोड़ा पेंडिंग में रख दिया हम लोग।
पेंडिंग में इसलिए ऐसे काट देते हैं। एन ओ के बाद, तो एन ओ के बाद यहां भी बना सकते हैं, एन ओ के बाद यहां भी बना सकते हैं, तो इसको भी पेंडिंग में। एन ओ के बाद और आर के पहले, तो आर तो मौजूद है, किसकी बात कर रहा है, देखिए एन की बात कर रहा है, याद रखिएगा एन की बात कर रहा है, एन जो है ओ के बाद और यही एन, एन ओ के बाद और यही एन आर के पहले, यही एन आर के पहले। अब पूरा लाइन बन गया, एन ओ के बाद है, एन जो है किसके बाद है, ओ के बाद। देखिए एन ओ के बाद, एन की कहानी चल रही है, जिसकी कहानी चल रही है उस पर टिक मार लिया करिए। एन, एन की कहानी चल रही है, एन ओ के बाद और आर से पहले, देखिए एन ओ के बाद और आर के पहले इसका उपयोग करता है, ठीक। अब ओ बन गया तो देखिए ओ से ये वाली लाइन अब पता चल गया कि ओ यहां है, तो ओ के बाद इधर खाली स्थान, उसके बाद यहां पर एम हम लोग लिख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग इसको बिना पढ़े लिखे फिट कर सकते हैं। ये वाली लाइन यहाँ पे देखिए ये पूरी की पूरी यहाँ पे मौजूद हो गई। अब इसको यहाँ से हम लोग हटा सकते हैं। सात लोग होने थे, कितने लोग हुए, एक दो तीन चार पांच छह सात, जगह फिक्स हो गया। अब देखिए अब बच गया और आगे बढ़ते हम लोग करेगा क्यू, इसका प्रयोग एस से ठीक पहले, ठीक अब शब्द कह दिया, क्यू जो है एस से ठीक पहले, यानी यहीं पे बनेगा क्यू। अब एक ही नाम बचा है पी, तो एक ही नाम बचा है पी, तो पी तो किनारे रहना नहीं है, तो पी को हम लोग बीच में यहां पे आराम से लिख देंगे, हमारा काम बन जाएगा। अब क्या पूछ रहा है, क्यू से ठीक पहले रनवे का प्रयोग कौन कर रहा है, तो क्यू से ठीक पहले रनवे का प्रयोग कौन कर रहा है, रंग बदल के देखिए, क्यू से ठीक पहले रनवे का प्रयोग जो है आर कर रहा है, यानी हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प बी। अब इसमें श्रृंखला परीक्षण का ही प्रश्न, लेकिन अल्फाबेट श्रृंखला है, तो इसमें बताना है कि यहां पे क्या आएगा। वीडियो रोक दीजिए, मुश्किल से पंद्रह सेकंड का आंसर है। तो देखिए जेड है, जेड से डब्ल्यू पहले ही आता है, डब्ल्यू से टी पहले ही आता है, टी से पहले ही क्यू आता है। इससे पता चलता है कि क्रिया जो है वो माइनस में है। तो जब माइनस की क्रिया रहे तो आप अपने आप को अच्छी तरीके से समझाने के लिए आप, आप दाएं बाएं से दाएं ऐसे मत बढ़िए, ऐसे मत बढ़िए। आप जब भी माइनस में रहा करें, माइनस में रहा करें, आप दाएं से बाएं ऐसे बढ़ के चेक करेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि कितना घटाव हो रहा है, कितना माइनस हो रहा है। तो यहां से देखिए क्यू है तो आर एस टी यानी माइनस तीन, यू वी डब्ल्यू माइनस तीन, एक्स वाई जेड माइनस तीन। तो जब यहां माइनस तीन, यहां माइनस तीन, यहां माइनस तीन, तो यहां माइनस छह थोड़ी हो जाएगा, यहां भी माइनस तीन ही रहेगा। <coughs> तो क्यू आता है सत्रह पे, सत्रह में से तीन निकाल देंगे तो कितना हो जाएगा चौदह। तो चौदहवां अक्षर कौन सा होता है, एन।
एन एन किस विकल्प में है? तो इसमें शुरू में नहीं है, नहीं होगा, इसमें शुरू में नहीं है, नहीं होगा। इन्हीं दोनों में से ए और डी में से कोई ना कोई एक आंसर हमारा होगा। अगला अक्षर भी ढूंढना मजबूरी है, फिर से हम लोग ढूंढते हैं। ओ है तो पी क्यू आर तीन, S T U V W X यानी तीन ही का अंतर। तो ओ आता है पंद्रह पे, पंद्रह में से तीन निकाल देंगे तो कितना आएगा? बारह। बारहवां अक्षर क्या होगा? तो बारहवां अक्षर होता है एल, न की के, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा विकल्प ए। तो ऐसे आप माइनस कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। श्रृंखला परीक्षण का फिर से एक प्रश्न है, देखिए और उत्तर दीजिए। तो देखिए अगर अंतर पे निकालेंगे, ज्यादातर प्रश्न अंतर पे होते हैं, अंतर पे निकालेंगे तो देखिए क्या होगा। छह और बारह में छह निकाल लेंगे तो यहां पर आ जाएगा छह, यहां पर आ जाएगा नौ, और ये क्या हो रहा है? प्लस हो रहा है, तो प्लस कर लीजिए, इक्कीस दस इकतीस, यानी कि यहां पर आ जाएगा ग्यारह। तो यहां पे छह है तो सात आठ नौ तीन बढ़ा है तो दस ग्यारह बारह, यहां पे लग रहा है कि बारह बढ़ना चाहिए, लग रहा है कि प्रश्न ही गलत है कि छह बढ़ा फिर तीन नौ फिर तीन बारह, अब तेरह चौदह पंद्रह से हमारा आंसर आ जाता पंद्रह बढ़ाने पर, तो ऐसा विकल्प में नहीं है, कहीं प्रश्न तो गलत नहीं है। ऐसा कभी कभी विद्यार्थी परीक्षा में सोचने लगते हैं, तो प्रश्न को गलत मान के मत चलिए। ऐसा रीजनिंग में हो सकता है कि रीजनिंग के एक प्रश्न के दो विकल्प आंसर हैं अलग अलग तरीके से, लेकिन ऐसा मत मानिए कि वो प्रश्न ही गलत हो जाएगा। हाँ, गलत मान लिया जाएगा कि दो आंसर निकल रहे हैं दो विधियों से, तो उस प्रश्न को सबके लिए सही मान लिया जाएगा, लेकिन प्रश्न को अपने आप में गलत नहीं कहा जा सकता, भले ही एक ही प्रश्न के कई जवाब आ सकते हैं। तो अब यहां पर देखिए कैसे आया है, तो प्रक्रिया ये है, ऐसे लिखते हैं, देखिए छह है, फिर बारह है, फिर इक्कीस है, फिर बत्तीस है, फिर इस प्रश्नवाचक चिन्ह है। तो दो का वर्ग करिए, दो का वर्ग दो दूना के चार और इसमें दो जोड़ दीजिए तो ये आ जाएगा छह। फिर तीन का वर्ग करिए, तितली तितली के नौ, और फिर तीन ही जोड़ दीजिए, कोई बड़ा काम नहीं है, कर लेंगे। फिर चार का वर्ग चार चौके सोलह, फिर चार ही जोड़ दीजिए, तो कितना हो रहा है, तो इसमें क्या हो जा रही दिक्कत आपको, चार चौक सोलह, सत्रह अठारह उन्नीस बीस ही आ रहा है, लेकिन यहां पर लिखा है इक्कीस, तो यहां पे क्या गड़बड़ी हो गई, अब हम लोग क्या करें। तो बात वही है, बस आपको समझना है कुछ अलग तरीके से। क्या समझना है, जब ऐसे ना आए तो ये दो है, दो, ऐसा मत समझिए कि दो कवर किया दो ही जोड़ा, तीन कवर किया तीन ही जोड़ा, चार कवर करेगा तो चार ही जोड़ेगा, ऐसा नहीं है। ये दो कवर किया है तो पहली अभाज्य संख्या जोड़ा है, ये भी हो सकता है। दो को दो को सम तो संख्या है, लेकिन अभाज्य की तरह भी देखा करें तभी आंसर तक पहुंचेंगे। एक पहली अभाज्य संख्या दो है, दो के बाद अगली अभाज्य संख्या तीन जोड़ा है, अब तीन के बाद अगली अभाज्य संख्या चार नहीं आएगा, पांच होता है, इसलिए पांच जोड़ा है तो इक्कीस आ गया है। तो फिर वर्ग तो क्रम सही कर रहा है, दो तीन चार, तो अब पांच का ही पचा पच्चीस, अब पच्चीस पांच के बाद अगली अभाज्य संख्या क्या होगी, सात, पच्चीस और सात बत्तीस लिख दिया। तो अब छह का वर्ग तो क्रम सही करना है, छह छह के छत्तीस, अब अगली अभाज्य संख्या आठ नहीं है, नौ नहीं है, दस नहीं है, ग्यारह है। अगर आप नौ जोड़ देंगे तो भी गलत आंसर आ जाएगा, आपको ग्यारह जोड़ना है। छह छह छत्तीस, छत्तीस दस छियालीस और एक सैतालीस आपका आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। दोस्तों अगर आपको हमसे पेन फ्री रीजनिंग विस्तार से सीखना है ताकि आपको किसी भी रीजनिंग में किसी तरह की कोई भी दिक्कत ना हो और आराम से आप रीजनिंग के प्रश्नों को हल कर लें, तो आप हमारे पेन फ्री रीजनिंग ट्रिक से जुड़ सकते हैं। चाहे आप कोई परीक्षा दे रहे हो, रेलवे की, एसएससी की, पुलिस की, कोई परीक्षा दे रहे हैं, तो आप रीजनिंग के किसी प्रश्न को आसानी से और तेजी से हल करने में सक्षम हो जाएंगे। और इसके बारे में विस्तार से आपको जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, वहां से जाकर आप पूरी जानकारी ले सकेंगे। तो दोस्तों आज का छोटा सा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।